विज्ञानिक और पुरा तत्व विद समय समय पर अलग अलग खोज करते रहते हैं कई खोजे लोगों के मन में उठा रहे सवालों का जवाब देती है तो कुछ हजारों सवाल खड़े कर देती है आज हम आपको ऐसी ही बहुत अजीब और सबसे रहसे में खोजों के बारे में बताएंगे एजिप्ट की देवी हैथर के मंदिर की दिवार पर डेंजरा लाइट के चित्र तीन पत्थरों पर खोट कर बने हुए मिले हैं एक नजर में ये एक बड़े लाइट बल्ब जैसा लगता है जिसके एक सिरे पर सौकेट भी बना है लेकिन एजिप्ट के लोगों की मान्यता इस से बिलकुल अलग है उनका कहना है कि ये चित्र ये दर्शाते हैं कि गॉड़ेस हैथर साब के रूप में एक डे बार्च से उत्पन हो रही है डे बार्च लाइट बल्ब है और साब फिलमेंट सौकेट जैसी दिखने वाली आकरिती कमल का फूल है असल में ये क्या है ये कहपाना मुश्किल है इंजिनियूर्स का कहना है कि लाइट बल्ब की टेकनालोजी सीक्रेट सेरिमनीज में परयोग की जाती रही होगी इसलिए पुरा तत्व विदों को इस से जुड़े कोई अफशेश नहीं मिले है जिवाश में वग्यानिकों को 43 मिलियन वर्ष पुराना वेल का एक बहुत अजीब और रहसे में जिवाश में मिला है ये वेल वैसी बिलकुल नहीं थी जैसी आज कल हमें देखने को मिलती है वग्यानिकों का कहना है इस वेल के चार पैर थे, वेब्ड फीट और हूब्स भी थे ये खोच पेरू के प्लाया मीडिया लूना में हुई पलियोंटोलजिस्ट का मानना है कि उन्होंने एक रहसे में जीव की खोच कर ली है जो पानी में तैरने के साथ साथ धर्ती पर रेंगने में भी सक्षम था करीब 13 फीट लंबी इस वेल की पूँच बेहत शक्तिशाली थी और ये वेल की जगा आज के समिके ओटर या बीवर जैसी ज्यादा दिखाई पड़ती है इस खोच के बारे में रोचक बात ये है कि इसने इस तथे को जुटला दिया कि वेल मचली का ओरिजिन साथ एशिया में 50 मिलियन साल पहले हुआ था हाल ही में गल्फ ऑफ मेक्सिको में कोस्ट से 200 मील दूर एक 200 साल पुराना शिप रैक पाया गया इस शिप में कांच की बोतले, सेरमिक प्लेट्स और पुराने मिलिटरी मस्किट्स के क्रेटर्स मिले हैं समुदर तल से 4000 फीट नीचे डूबा हुआ हाला कि ये बहुत अधिक विगटेत हो गया है लेकिन लखडी की रक्षा के लिए लगाई गई तांबे की परत अभी भी सुरक्षित है बस इसका रंग समुदर के पानी की वज़ा से हरा हो गया है पुरा तत्व विदो का मानना है कि ये शिप 19-वी सदी के मध्धे का है इसमें मिले कुछ आपजेक्ट्स 1800 से 1830 के बीच बहुत प्रचलित थे आकरशन का केंद्र है इसमें पाया गया शिप स्टोव जो गल्फ और मेक्सिको में पाया गया दूसरा शिप स्टोव है आशरे की बात ये है कि किसी को ये नहीं पता ये जहास कहां से आया था कहां जा रहा था और कैसे डूबा ना तो इस शिप में कोई जानकारी दी गई है और ना ही इसका कोई हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है क्रोएशिया के दक्षिन दलमेशिया में एक पहाड़ी पर काम करते हुए एक आशरे जनक कबर चटान में दफन मिली ये मकबरा साथवी सदी बीसी में बनाया गया था इसमें एक रहस्से में युध के समय प्रयोग होने वाला ग्रीक हलमेट भी मिला है इसे इल्युरेन हलमेट के नाम से जाना जाता है पुरा तत्व विदो का मानना है कि ये हलमेट ग्रीक आर्मी के किसी अलीट मेंबर का रहा होगा शायद उसका शरीर मिट्टी में विघटित हो गया होगा इलियरीन लोगों से पहले ये हिलमिट प्राचीन ग्रीक स्कितियन्स एट्रूशियन्स के द्वारा प्रेयोग किया जाता था इलियरीन बालकन पेनिंसुला में 6 सेंचुरी में रहा करते थे और 4 सेंचुरी के बाद से उन्होंने इस तरह के हिलमिट प्रेयोग में लाना बन कर दिया था हाल ही में एजिप्ट से मिले एक 20 फीट लंबे पैपिरस को ट्रांसलेट करने के बाद रिसेर्चर्स को प्राचीन एजिप्ट की उस इंबाल्मिंग तकनीक के बारे में जानकारी मिली है जिसके बारे में पहले किसी को कुछ भी नहीं पता था प्राचीन मेडिकल लेखों में पहले के समय में किसी मृत व्यक्ति के शरीर को धफन करने से पहले उसके शरी को समरक्षित करने के लिए की जाने वाली इंब्लमिंग की पूरी प्रक्रिया विस्तार में लिखे गई थी पैपिरस में मृत इंसान के चहरे को ममी में परिवर्तित की प्रक्रिया भी लिखी हुई थी पुरा तत्व विभाग के लिए ये एक बड़ी खोज है खास कर तब जब हमें मॉमिफिकेशन की तकनीक के बारे में कोई जानकारी नहीं थी ऐसे में 3500 साल पहले लिखे गए पैपिरेस बहुत महत्वपून आर्केलोजिकल अफशेश हैं कुछ नई आर्केलोजिकल खोजो की मदद से एक 480 साल पहले पाए जाने वाले एक जीव से जुड़ा रहस्य लगबग सुलजा ही लिया गया है हाल ही में मरोको में पैलियन्टॉलिजिस्ट को स्टाइलो फॉरेंस नाम के एक जीव का फॉसल मिला है ये जीव इतना अजीव दिखता है कि धरती पर पाए जाने वाले किसी भी अन्य जीव से इसकी तुलना करना संभव है इस समतल दिखने वाले जीव का शरीर एक कवच से ढखा हुआ था इसके एक लंबा हाथ इसके एक शरीर को पोक कर रहा था आखर ये क्या बला थी देड़ सो सालों से ये बात विग्यानिकों के लिए भी रहसे बनी हुई थी कि इवॉलिशन के बाद ये जीव किस जीव में परिवर्तित हुए इस से पहले स्टाइलोफॉरिंस के जो अफशेश मिले हैं उनमें सॉफ्ट टिशू नहीं थे लेकिन हाल ही में सहारा मरुस्थल में इसी जीव के कुछ सॉफ्ट टिशू वाले फॉसल मिले हैं जिसकी वज़ा से विग्यानिकों के लिए उसकी एनाटमी करपाना आसान हो गया और 480 साल पुराना रहसे सुलज गया अब हम जानते हैं कि स्टाइल फॉरिंस, एकिनडर्म, सी क्यूकूंबर, स्टार फिश और ब्रिटल स्टार आदी जीवों के पूरवच थे नमबर चार मिस्टीरियस वाइकिंग बरियल क्लोट्स हाल ही में बेहद अजीब और रहसे में वाइकिंग क्लोट्स पाए गए हैं इन पर एक प्रकार की अर्बी भाशा में कुछ लिखा हुआ है इससे पता चलता है कि 9-11 सदी में रिसर्चर की कलपना से बिलकुल विपरीत वाइकिंग सिपाही इसलामिक लोगों से काफी संपर्क में थे इन कपडों पर अल्लह शब्द लिखा हुआ था लेकिन सोचने वाली बात ये है कि वाइकिंग बोट कबर से मिले इन कपडों पर अल्लह शब्द क्यों लिखा हुआ था कुछ विशेशग्यों का कहना है कि वाइकिंग समाज में भी कुछ लोग मुस्लिम थे शायद कुछ लोगों ने सीक्रेटली इसलाम को मानना शुरू कर दिया था ये रोचक इसलिए भी है क्योंकि इस से पहले मिले अफशेशों से पता चला था कि कुछ वाइकिंग लोग परशियन औरिजिन के थे यहां तक कि उनके कपड़े भी परशिया और चीन से आते थे लेकिन इस नई खोज ने फिर से पहले के तथियों को संदेहास्पत बना दिया है जॉर्डन में सैकडो प्राचीन पत्थरों की कबरों की खोज की गई यह कबरे विशाल, चपटी, चटानों से बनी है यह साइट जॉर्डन की एक रहिस्तान शेत्र में है जो की इतना बंजर है की एक शुरुआती खोज करता ने इसे लैंड आफ डेड फायर का नाम दिया इसकी जलवाईव अब असु विधाजनक है और बहुत कम लोग वहां रहते हैं पत्थरों से ढकी कबरों को क्रेंस कहा जाता है जबकि जो ज्यादा कॉम्पलेक्स है उन्हें टावर टूम कहा जाता है ये मकबरे उनी प्राचीन सब्विताओं के नजदीक है जहां पहले नोमिडिक लोग रहा करते थे हालकि अधिकांश मकबरों को टूम रॉबर्स द्वारा नश्ट कर दिया गया था फिर भी पुरा तक्व विदो ने उनमें से कुछ को रिकवर कर लिया है जिससे मिली जानकारी के अनुसार 4000 साल पहले इन कबरिस्तानों का प्रयोग बंद हो चुका था जो इस समय में इस सब्विता का नश्ट होना दर्शाता है अभी भी ये बताना मुश्किल है कि यहां रहने वाले लोग कौन थे और वो ऐसी विरान जगा क्यों रहा करते थे और फिर इसे छोड क्यों गए नॉर्वे के एक कबरिस्तान के टीले में आर्केलोजिकल टीम को एक पुराना बोर्ड गेम पाया गया है आकेलोजिस्स का कहना है कि यह सबसे पुराना बोर्ड गेम है तीन सो एडी यानी लगभच सत्रा सो साल पुराना इसका मतलब यह है कि इसे रोमन आइरन एरा के दौरान बनाया गया था इस गेम को एक पांसे और अठारा प्लेंग चिप्स के साथ पाया गया था लेकिन आश्यरे की बात यह है कि यह गेम नौर्वे में मिला रोम के किसी हिस्से में नहीं इस गेम के साथ मिला डाइस में चार फेसिस थे जिसमें हर एक में शून्य से पांच तक डॉट्स बने हुए थे यह बेहत दुरलब पांसा है कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि यह खेल गेम ऑफ मरसीनरीस के नाम से जाने वाले खेल से प्रेरित रहा होगा यह पुराने वाइकिंग टेबल नाम के खेल से भी प्रेरित लगता है जो आज के समय के चैस जैसा ही है हाला कि इसे कैसे खेला जाता है इसके बारे में अभी किसी रिसर्च टीम को कोई अंदाज़ा नहीं है पूरा तत्व विदु का मानना है कि अगर वो इस गेम को डिकोड करने में सफल रहते हैं तो वो उस समय रोम और स्कैंडिनीविया के संभन्दों के बारे में जानकारी जुटाने में भी सफल हो जाएंगे च्पन सो साल पहले पाशान युग में मरी एक महिला की खोपड़ी ने उसके मृत शरीर को छोड़ कर काफी अनेक्सपेक्टेट दूरी तैय कर ली थी इस महिला के कंकाल की खोपड़ी इटली की मारसल ल्यूमिन नाम की गुफा में एक गहरे शाफ्ट में पाई गई है यहां तक पहुँचने के लिए एक रिसेर्चर को रॉक क्लाइमिंग एक्क्विप्मेंट का प्रयोग करना पड़ा इसलिए यह एक बड़ा प्रशन है कि यह सकल वहां पहुचा कैसे जबकि कोई अन्य मानवी अफशेश वहां पर नहीं है आकेलोजिस का कहना है कि जब महिला की मौत हुई तब उसकी कम्यूनिटी के लोगों ने उसका भहिशकार कर दिया था एक और थेरी यह कहती है कि शायद उसका सिर्टूफान भूस खलन जैसे इन्वायमेंटल फोर्सिस की वज़ा से उसके धर से अलग हो गया होगा और फिर नीचे गिर कर इस जगहा आ गया होगा हाला कि ये सिर्व विशेशग्यों की कल्पना है वास्तविक्ता अभी भी रहस से ही बनी हुई है तो दोस्तों ये थी दस सबसे अजीब और सबसे रहस समय खोजे ऐसे ही अन्य रोचक तथे जानने के लिए और हमसे जुड़ रहने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद